Welcome friends, welcome back my new video. Diwali आने वाली है और अगर आप मार्केट जाओगे, मार्केट में आपको बहुत सुंदर सुंदर डिफरेंट डिफरेंट कलर के टाइप्स के आपको डेकोरेशन आइटम मिल जाएंगे। बहुत सुंदर भी मिलेंगे, बहुत अच्छे भी मिलेंगे, बट जितने सुंदर होंगे, जितने अच्छे होंगे, उतने ही ज़्यादा महंगे भी होंगे। तो अगर आपको भी कम खर्चे में घर पर ही तैयार करना है सुंदर सी चीज़ें जो आप Diwali decoration में यूज कर सकें, Diwali के लिए आपको घर पे बनाना है सामान, तो उसके लिए हम हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और देखिए हमारी वीडियो। चलिए कुछ बनाते हैं। तो उसको बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए यहाँ पर कार्डबोर्ड, और कार्डबोर्ड यहाँ पर मैंने जो मेरे पास वेस्ट पड़े हुए थे वो लिए हैं, और ये है कुछ स्टोन जो मैंने निकाले हुए हैं, मोती, फेविकॉल और ऊन लिया है मैंने यहाँ पर, और लेस। लेस आप कोई भी कलर का ले सकते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर जो हमारे चार्ट पेपर थे वो हमने कार्डबोर्ड पर लगा लिए हैं। उसके बाद हम यहाँ पर लगा रहे हैं लेस। तो लेस मैं यहाँ पर येलो पर रेड कलर का लगा रही हूँ। आप कोई भी कॉम्बिनेशन के साथ बना सकते हैं इसको, ज़रूरी नहीं है आपको कि इसी कलर का आप बनाएं। तो उसको बनाने के लिए आप कोई भी कलर ले सकते हैं। और सबसे बड़ी बात क्या है फ्रेंड्स, ये फटाफट से बन जाएगा, आपको इसमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है। आप ये 10 से 15 मिनट में आप इसको आसानी से बना सकते हो। और ये देखने में बहुत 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 सुंदर लगने वाला है। जो आप मार्केट से लेके आते हैं बिल्कुल उसी की तरह लगेगा, बिल्कुल नहीं लगेगा ये होममेड है, घर बनाया हुआ है, आपने वेस्ट मटेरियल से बनाया है, बिल्कुल नहीं लगने वाला। तो सबसे पहले हमें लेस लगा लेनी है। लेस हमारी लग चुकी है। तो लेस की फिनिशिंग करने के लिए आप अच्छे से उसको लगाएं। और लेस हमने लगाई है ग्लू गन से। आप यहाँ पर फेविकोल का भी यूज कर सकते हैं। सिर्फ फेविकोल को आपको सुखाने के लिए टाइम देना होगा, और ग्लू गन से आप तुरंत के तुरंत यहाँ पर इसको यूज कर सकते हैं। तो दोनों को लेस से हमने कवर कर लिया है और इस पर हम पेंसिल से लिख देते हैं शुभ लाभ। आप शुभ लाभ की जगह ओम, सात्विक कुछ भी बना सकते हैं। मैं आज शुभ लाभ बना रही हूँ और मैंने यहाँ पर कुछ और भी आइटम बनाए हैं, बट आज मैं अभी आपको शुभ लाभ का वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बाकी मैं आप लोगों के साथ बाद में शेयर करूँगी। तो हमने यहाँ पर पेंसिल से लिख लिए हैं शुभ लाभ। और ये है क्ले जो मेरे घर में बच्चों की पड़ी हुई थी, मैं उसी क्ले से बना रही हूँ यहाँ पर। तो क्ले को थोड़ा आपको टाइम लगेगा सेट करने में, क्योंकि ये इक्वल तरीके से इक्वल साइज़ में आपको बनानी है। तो यहाँ पर क्ले थोड़ा आप उंगली की हेल्प से कुछ इस तरह से करेंगे, इसको बराबर शेप में करना है। तो अब हमने जो शुभ लाभ लिखा था उसी के ऊपर हमने यहाँ पर फेविकोल लगा दिया है, क्योंकि इसको चिपकाना भी होगा। तो किले को हमने फेविकोल लगा करके कुछ इस तरह से इसके ऊपर चिपका दिया। तो अभी हमने की है लाइनिंग। उसके बाद अब हम यहाँ पर लिख रहे हैं शुभ लाभ। तो थोड़ा सा आपको यहाँ पर टाइम लगेगा शुभ लाभ लिखने में, क्योंकि थोड़ा डिफ़िकल्ट तो होता है फ्रेंड्स शुभ लाभ लिखना, क्योंकि हम किले से लिख रहे हैं, उसका शेप बनाना थोड़ा दिक्कत होता है। उसकी जगह अगर आप पेंट से या फिर स्केच पेन से या मार्कर से लिखना चाहते हो तो वो ईजिली हो जाएगा, बट इसका जो लुक आएगा वो थोड़ा डिफरेंट आएगा, three D four D type में आएगा। तो ये देख सकते हैं आप, हमने इसको लिख दिया है और उसके बाद हम इसको थोड़ा सा डिज़ाइन देने के लिए कट लगा रही हैं। और ये देखिए अब हम लिखने वाले हैं लाभ। तो बिल्कुल उसी तरीके से लिखना है जैसे हमने शुभ लिखा था, उसके लिए भी हम क्ले का ही यूज कर रहे हैं और फेविकोल लगा करके हम यहाँ पर इसको भी सेट कर देंगे। तो यहाँ पर आप मैंने वाइट ली है, आप दूसरे कलर में भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पर क्योंकि मेरा रेड और येलो का कॉम्बिनेशन है तो मैं उसके साथ वाइट क्ले ले रही हूँ। आप इसकी जगह दूसरे भी ले सकते हैं या फिर वाइट ले करके उसके ऊपर आप कलर भी अप्लाई कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है, बहुत आसानी से हो जाएगा। बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह से हमने शुभ को कट करके एक कट के साथ एक शेप दिया था, डिज़ाइन दिया था, बिल्कुल उसी तरह से हम लाभ में भी कट लगा देंगे। और अब हमारा बन कर के बिल्कुल हो चुका है रेडी। तो थोड़ा इसको सूखने में टाइम लगेगा क्योंकि हमने फेविकोल से उसको लगाया है। उसके बाद हमारे पास थे ये मिरर। तो आप यहाँ पर मिरर की जगह मोती भी लगा सकते हैं या फिर लेस ही अप्लाई कर सकते हैं दूसरे किसी कलर का। तो मेरे पास मिरर था, बट मिरर से जो लुक आएगा वो थोड़ा डिफरेंट आएगा, अच्छा आएगा। जो आप मार्केट से लेते हो बिल्कुल उसी टाइप में आपका ये डिज़ाइन बन करके रेडी हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से मैं ये मिरर लगा रही हूँ, आप किसी भी शेप में लगा सकते हैं। मेरा यहाँ पर ट्रायंगल शेप में मैं मिरर यूज कर रही हूँ यहाँ पर। तो इसी तरह से हम पूरा कवर कर देंगे चारों तरफ से मिरर लगा करके हम यहाँ पर शुभ लाभ के जो सर्कल है उसमें लगा देंगे। और ये आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से। ये थोड़ा डिफ़िकल्ट होगा शुभ लाभ की ही तरह, बट ये मेरा छोटा है, आप इस पे बड़ा वाला मिरर भी यूज कर सकते हैं, बट जो छोटा हम यहाँ पर शुभ लाभ बना रहे हैं बिल्कुल उसी तरह से ये भी बना है। शुभ पर भी हमने बिल्कुल उसी तरह से मिरर वर्क कर लिया है जिस तरह से हमने लाभ के लाभ के ऊपर किया था। तो अब हम इसको हैंग करने के लिए लगाएंगे इस पर। आप इसको यहाँ पर हैंग करने के लिए वुलन ऊन भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर ये लेस ली है तो मैं इससे आज इसको हैंग करने के लिए यूज़ करूँगी। सबसे पहले हम यहाँ पर लगाएंगे फेविकोल। फेविकोल लगाने के बाद हम जो पट्टी हमने ली है उसको इस पर लगा देंगे। तो यहाँ सूखने में थोड़ा टाइम लेगा ये। उसके बाद हम यहाँ पर एक मैंने चार्ट पेपर का टुकड़ा लिया है, उसको हम इस पर अच्छे से चिपका देंगे ताकि हमारा ये मजबूत हो जाए, हैंग करने में कोई दिक्कत ना करे। तो कुछ इस तरह से हमारा ये हैंग होने के लिए रेडी हो गया है बिल्कुल। और उसके बाद अब ये देखिए हमारा ये बन के रेडी हो गया। नीचे हमने लगा दिया है लटकन मोती और ऊन का बना करके। आप भी बिल्कुल वैसे ही सिंपल तरीके से, बिल्कुल सिंपल वे है फ्रेंड्स। अगर आपको लटकन लगाना नहीं आता तो वो भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगी। आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको लटकन लगाना सीखना है। तो ये मेरा वीडियो आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Bye bye.